हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग और कैसा है आपका मिजाज? अब मिजाज की बात हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसके पहले अर्थात होली के पहले के वीडियोस में हमने आपको बताया था कि होली में आप अपने पढ़ाई को ज़्यादा डिस्टर्ब मत होने दीजिएगा, अपने माइंड को ज़्यादा डेविएट होने मत दीजिएगा। चूँकि आपका एग्ज़ाम सर पे है, काफ़ी नज़दीक है, इसलिए आपको अपने स्टडी की तरफ ज़्यादा कंसंट्रेट रहने की ज़रूरत है। कब? होली के दौरान। हालांकि त्यौहार है, हम सबों को सेलिब्रेट करना ही चाहिए और हम आशा करते हैं कि आप सब लोग इसको जम के सेलिब्रेट किए भी होंगे, लेकिन इस बात का खासा ध्यान रखे होंगे कि आपका जो एग्ज़ाम है और आपकी जो पढ़ाई है वो काफ़ी डिस्टर्ब नहीं हुई हो। ठीक है, तो चलिए अब होली तो बीतना ही था, होली बीत चुका, दो दिन छुट्टी थी और आपका जो फ्राइडे का वीडियो होता है वो ड्यू टू होली नहीं जा सका, सैटरडे को भी नहीं जा सका। आज दिन संडे है, आइए आज से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। तो हम आपसे आशा करते हैं कि इसके पहले के narration के चार वीडियोज आप सबों ने ज़रूर से देखे होंगे, narration part one, part two, part three and part four, क्योंकि उन चारों वीडियोस में हमने काफ़ी अहम चीज़ों पे काफ़ी इम्पोर्टेंट बातों की चर्चा करी है। हर एक वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट था और आज का ये जो narration का फिफ्थ वीडियो है, फिफ्थ लेक्चर है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज का हमारा ये वीडियो किन कारणों से इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आइए सबसे पहले हम इसको बताते चले आपको। आज के क्लास में हम लोग ऑर्डर से शुरू करेंगे। ऑर्डर को हमने लास्ट क्लास में भी पढ़ाया था। Narration पार्ट फोर के एंडिंग में हमने, अ, आपको ऑर्डर वाले सेंटेंस का narration चेंज करना सिखाया था। ठीक है, अब वहीं से हम कंटिन्यू करेंगे आज के क्लास को और उसके बाद हम लोग चलेंगे प्रोहिबिशन की तरफ, फिर रिक्वेस्ट की तरफ, फिर ऑप्टेटिव सेंटेंस और फिर एक्सक्लेमेटरी। एक्सक्लेमेटरी आपके दो तरीके के एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन सबों की चर्चा हम लोग करेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आज के वीडियो को ज़रूर से देखिए। लेकिन आज के वीडियो के पहले अर्थात narration पार्ट वन से पार्ट फोर तक में आप में से यदि किसी बच्चे का छूट गया हो तो पीछे के क्लास को जाकर ज़रूर से देखिएगा, ठीक है, ताकि आगे की चीज़ों को समझने में आपको कहीं कोई असुविधा न हो। ठीक है, तो चलिए बिना किसी डिले के अब हम यहाँ पे पढ़ाना शुरू करें। पढ़ाने के पहले आपको कुछ और बातें हम आपको बताते चले। हम लोगों का ये जो वीडियो है प्रत्येक वीक में मंडे टू फ्राइडे तीन टा-, टाइम स्लॉट में जा रहा है। पहला बारह बजे, दूसरा दिन के ढाई बजे और तीसरा शाम के पाँच बजे। इंग्लिश का video every day from Monday to Friday अर्थात वीक में पाँच दिन मिलता है आपको, शाम के पाँच बजे मिलता है। ठीक है, हम लोगों का पीडीएफ क्लास नोट्स, ये जो हम लोग पढ़ाते हैं, जो भी क्लास आपको मंडे टू फ्राइडे में पढ़ाया जाता है, सभी क्लास के आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराते हैं हम लोग। और मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी जहाँ तक भी आपको पढ़ाया गया होता है उन सबों का हम लोग आपको प्रैक्टिस शीट भी उपलब्ध करवाते हैं। ये दोनों ही चीज़ें अवेलेबल है कहाँ पे, तो हमारे वेबसाइट पे और हमारे ऐप पे, जहाँ पे जाकर आप खुद को फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करें।
ठीक है। और रजिस्टर करने के बाद आप उसमें एसएससी वाले सेक्शन में जाएं। एसएससी वाले सेक्शन में जाएंगे तो सारे सब्जेक्ट के सारे पीडीएफ और सारे प्रैक्टिस शीट आपको वहाँ पे एक साथ मिल जाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का प्रयास कीजिए आप। और हम लोग आपसे ये आशा रखते हैं कि अब तक हम लोगों ने आपको जो कुछ भी पढ़ाया है उनसे रिलेटेड आप यदि पहले से कहीं पढ़े हो तो भी, या ऐसा आपके सर्किल का आपके दोस्त या आपके रिलेटिव, आपके परिवार का सदस्य, भाई बहन कोई भी अगर पहले से कहीं ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं भी पढ़ा हो, पढ़ने के बावजूद यदि आपका कोई डाउट रह गया हो तो वो सारे डाउट अब आपके क्लियर हो चुके होंगे, ठीक है। चलिए तो बिना किसी डिले के फटाफट हम लोग शुरू करें आज के अपने इस क्लास को। और हम आपको बताते चले, देखिए लास्ट क्लास में हमने इसी क्वेश्चन के साथ लास्ट क्लास को ख़त्म किया था, यहीं पे हम लोगों ने लास्ट क्लास को समाप्त किया था। तो अब आज के इस क्लास को हम लोग शुरू करेंगे, यहाँ से नहीं, ये नेगेटिव वाला है, प्रोहिबिशन वाला है, यहाँ से ये थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन है। तो हम एक बार फिर से आपको आज के क्लास में रिमाइंड करवाते चले कि इसके पहले के narration पार्ट टू से, narration पार्ट टू में हमने आपको बताया था और उसके बाद लगातार इन बातों पे हमने एम्फेसाइज किया, फोकस किया, हाईलाइट किया, जोर दिया। क्या जोर दिया भाई कि narration के क्वेश्चन को जब भी कभी हम लोग सॉल्व करते हैं, चाहे वो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में करना हो या इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में करना हो, तो तीन बातों का मुख्य रूप से आपको ध्यान रखना होता है। किनका? तो सबसे पहला रिपोर्टिंग वर्ब, उसके बाद आर एस आर एस अर्थात ये हमारा जो डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ सेंटेंस होता है, इसको हम लोग कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच, शॉर्ट में बोल रहे हैं उसको आर एस, ठीक है। रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है? तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के ठीक पहले या ठीक बाद में जो सेंटेंस लिखा गया होता है उस सेंटेंस में एक मेन वर्ब होता है, उस मेन वर्ब को हम लोग कहते हैं रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। तो रिपोर्टिंग वर्ब का पहले ध्यान रखना है, फिर उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच के पर्सन और उसके टेंस का ध्यान रखना होता है। तब भी यदि आपके ऑप्शन क्लियर नहीं होते हैं तो आपको डबल इन्वर्टेड कॉमा को जो चेंज हम लोग करते हैं, जिसके अकॉर्डिंग चेंज करते हैं, उसका ध्यान रखना होता है। कई बार इन तीनों चारों से भी आपका कंफ्यूजन क्लियर नहीं होता है, तो उस, उस सिचुएशन में हमने आपको पहले से बता रखा है कि आरएस में जो सर्टेन स्पेसिफिक वर्ड होते हैं जिसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम लोग चेंज करते समय बदलते हैं, जिनमें परिवर्तन करते हैं, उस पर आपको फोकस करना होता है, ठीक है। तो बेसिकली हम लोगों का जो आंसर है वो रिपोर्टिंग वर्ब और फिर पर्सन और टेंस, सिर्फ इतने से ही बन जाता है मैक्सिमम केसेस में, ठीक है। तो चलिए अब आज के इस कॉन्सेप्ट को भी यहीं से हम लोग क्लियर करते चले और यहीं से हम लोग आज के क्लास की शुरुआत करते हैं। चलते हैं सबसे पहले यहाँ पे। अब देखिए क्या है यहाँ पे, ये देखिए एक बार फिर से हम आपको बताते चले ये क्या है, तो ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। और यदि आरएस शुरू होता है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से तो ये जो सेंटेंस होता है आरएस का ये कैसा होता है, तो ये होता है ऑर्डर वाला, ठीक है। अब ऑर्डर वाले सेंटेंस का जब भी कभी हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो रिपोर्टिंग वर्ब से को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, ऑर्डर में या कमांड में या ऐसे किसी भी इसके सिनोनिम्स का यूज हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, और फिर दैट की जगह हम, सॉरी ये डबल इन्वर्टेड कॉमा की जगह जो आमतौर पे हम लोग यूज करते हैं इनडायरेक्ट में दैट का, तो हमने बताया था कि यहाँ दैट का यूज़ नहीं करते, ना इफ़ का यूज़ करते हैं, ना वेदर का यूज़ करते हैं, किसका यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग टी ओ टू का यूज़ करते हैं, ठीक है। और टू के बाद ये वर्ब की first form as it is copy कर देते हैं, रिमेनिंग सेक्शन सेम रहता है। यदि आगे कहीं कोई दूसरा वर्ब हो, ठीक है, या कोई दूसरा पर्सन हो, प्रोनाउन वाला पर्सन, ठीक है, तो फिर उसको हम लोग कंसीडर करते हैं। अदरवाइज ज़्यादा कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत हम लोगों को नहीं होती, ठीक है। तो आइए फटाफट सबसे पहले हम लोग सेकंड पार्ट से चेक करना शुरू करें। ये देखिए टू कट, ये टू कट, यहाँ भी मिला टू कट ऑफ, ठीक है। ये देखिए इसमें टू कट है क्या, नहीं है, तो ये पहले ही कैंसिल हो गया। इसमें देखिए टू कट है क्या, इसमें टू कट है, ठीक है। अब आ जाइए रिपोर्टिंग वर्ब हम लोग चेक कर ले, ये क्या है रिपोर्टिंग वर्ब में हमारा से, ठीक है। तो ये किसमें चेंज होगा, ऑर्डर में। यहाँ देखिए ऑर्डर हो गया, इसमें देखिए स्क्रीमिंग, यहाँ देखिए इज ऑर्डरिंग का यूज किया गया। इज ऑर्डरिंग क्या है, सबसे पहले इसका टेंस क्या है, तो इसका टेंस है पास्ट एंड डिफरेंट, इसको कहाँ चेंज कर दिया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, तो ये गलत हो गया। थर्ड वाले को देखें, इसमें क्या यूज किया गया, टोल्ड, ये गलत हो गया। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। अब ये सब कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन है, इनको आप खुद से बना सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं प्रोहिबिशन में। अब देखिए प्रोहिबिशन वाले सेंटेंस को हम लोग कैसे पहचानेंगे, तो हमने आपको पहले से बता रखा है कि ऑर्डर वाले को कैसे पहचानते हैं। तो ऑर्डर वाले को पहचानने का तरीका होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, या केवल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म भी अवेलेबल हो सकता है, उसमें ऑब्जेक्ट मिसिंग हो सकता है, इधर कॉम्प्लीमेंट आ सकता है, ठीक है, या डिस्क्राइबिंग एलिमेंट भी उधर आ सकता है, ठीक है। अब इसके आगे हम लोगों को क्या करना होता है, तो ऑर्डर वाले सेंटेंस के पहले आप देखेंगे डोंट या नेवर लगा हो, अर्थात इस प्रोहिबिशन वाले को पहचानने का तरीका है कि डोंट या नेवर के बाद यदि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आए, या, या डोंट या नेवर के बाद, डोंट या नेवर, डोंट या नेवर के बाद यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट है। मतलब कुल मिला के आप ऐसा समझिए कि आपको ध्यान ये रखना है कि डोंट या नेवर दोनों में से कोई भी हो, इसके बाद यदि कहीं भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको दिखाई दे तो हम लोग इसको मानेंगे प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन का मतलब क्या होता है, निषेध, ठीक है, मना। जैसे आप कहीं किसी मॉल में जाते हैं, ठीक है, सड़कों के किनारे कई जगहों पे आप देखते हैं कि लिखा होता है नो पार्किंग, ठीक है। किसी थिएटर में आप कोई मूवी देखने जाते हैं, वहाँ पे आपको अंदर में लिखा हुआ दिखाई पड़ता है कई जगहों पे नो स्मोकिंग। तो ये सब क्या है, ये निषेध किया जा रहा है। कई जगहों पे आप जाते हैं लाइक एयरपोर्ट पे या और कहीं जा कहीं भी जाते हैं, ठीक है, तो आप देखेंगे कि वहाँ लिखा होता है अंदर आना मना है, ठीक है। तो ये सारे क्या है, नेगेटिव वाक्य। ये प्रोहिबिशन भी एक प्रकार का ऑर्डर है, ठीक है, लेकिन ये नेगेटिव ऑर्डर है, ठीक है। ऑर्डर में किसी काम को करने का आदेश दिया जाता है और इसमें किसी काम को करने से आपको मना किया जाता है, ठीक है। तो ऑर्डर वाले सेंटेंस को हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं, तो रिपोर्टिंग वर्ब से को ऑर्डर में, कमांड में या उसके किसी भी सिमिलर वर्ड में हम लोग कन्वर्ट करते हैं। प्रोहिबिशन में हम लोग क्या करते हैं, तो प्रोहिबिशन में हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब से को, प्रोहिबिशन में हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब से को या तो प्रोहिबिट में चेंज करते हैं या प्रिवेंट में चेंज करते हैं या रेस्ट्रिक्ट में चेंज करते हैं या वार्न में चेंज करते हैं, ठीक है, ऐसे किसी भी, या फॉरबिड में चेंज करते हैं, ऐसे किसी भी वर्ड में आप इसको चेंज कर सकते हैं। बट जहाँ तक टीयर वन की हम लोग बात करें तो टीयर वन में आप ज़्यादातर देखेंगे कि या तो ऑर्डर के साथ not to plus V one का यूज़ किया जाएगा, ऑर्डर के साथ नॉट टू, ऑर्डर के साथ ये देखिए लिखा रहेगा ऑर्डर्ड, ऑर्डर या ऑर्डर्ड टेंस के अकॉर्डिंग, और उसके बाद not to plus V one, ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। या रेस्ट्रिक्टेड, प्रोहिबिटेड, ऐसा आपको कुछ देखने को मिलेगा। प्रिवेंट का यूज़ आपको नहीं मिलेगा। फॉरवर्ड का ज़्यादातर यूज़ आपको मिल जाएगा टीयर वन में। टीयर टू में जम का यूज होता है प्रोहिबिट का, जम का यूज होता है प्रिवेंट का। अब प्रिवेंट और प्रोहिबिट के साथ थोड़ा सा अलग प्रीपोजिशन यूज होता है। कैसे यूज होता है? तो प्रिवेंट के यदि हम लोग प्रिवेंट या प्रोहिबिट का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे जो टू का यूज़ करते हैं डबल इन्वर्टेड कॉमा की जगह, तो वहाँ पे टू का यूज़ हम लोग नहीं करते, वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं फ्रॉम, और फ्रॉम के बाद ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, ये वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज़ नहीं करते, बल्कि इसको हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं वर्ब के फोर्थ फॉर्म में, अर्थात I N G form में, ठीक है। बट वो मेंस का पार्ट है, टीयर वन में वो नहीं आता, तो टीयर वन में हम लोग उसकी बात नहीं करेंगे, मेंस की बात मेंस में करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब इनके बाद हम लोग फटाफट यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या है तो डोंट प्लस ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अर्थात ये हो गया प्रोहिबिशन। अब प्रोहिबिशन हो गया तो सबसे पहले आप सेकंड पार्ट को ढूंढना शुरू कीजिए। ये देखिए टू गो आ गया, तो टू गो आ गया तो इधर क्या लग, लगा हुआ है रिक्वेस्ट, तो सबसे पहले इसको छोड़ दीजिए, लेफ्ट पार्ट को छोड़ दीजिए, पहले राइट पार्ट को चेक कीजिए। ये देखिए टू गो में भी हो सकता है, ये देखिए डोंट गो, ये होगा ही नहीं, डोंट गो कैंसिल हो गया। ये देखिए शुड शुड नॉट गो, इसमें भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ये भी कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए नॉट टू गो, ये देखिए नॉट टू गो आ गया, तो यहाँ पे देखिए वर्ड का यूज़ कर लिया गया या ऑर्डर का यूज़ कर लिया गया, ठीक है। तो इसका यूज़ हम लोग कर सकते हैं। अब ये हमारा आंसर हो सकता है, ये हमारा आंसर नहीं होगा, ये हमारा आंसर नहीं होगा, ये हमारा आंसर हो सकता है। अब इसमें देखिए ये रिक्वेस्ट सेंटेंस है प्रोहिबिशन का, यहाँ पे लिख दिया गया रिक्वेस्ट, तो ये कैंसिल हो गया। करेक्ट आंसर क्या बना, करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आंसर क्या बना, करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले हम लोग। यहाँ पे देखिए डोंट मेक अ नॉइज, फिर यहाँ भी वही काम करेंगे हम लोग, राइट पार्ट को चेक करेंगे और राइट पार्ट से ही ढूंढना शुरू करेंगे। यहाँ देखिए नॉट टू मेक में भी हो सकता है, ये देखिए शुड नॉट आ गया, ये कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए नॉट टू मेक, ये भी हमारा आंसर हो सकता है। ये देखिए दैट डोंट मेक, ये भी कैंसिल हो गया। अब हमारा आंसर दो में से कोई एक होगा, या तो ऑप्शन नंबर ए या तो ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग वेबसाइट था, यहाँ पे क्या लिखा है आस्क। आस्क का यूज करते हैं हम लोग ज़्यादातर क्वेश्चन पूछने के लिए। अब टीयर टू में जाएंगे तो रिक्वेस्ट के लिए भी यूज किया जाता है आस्क का, रिक्वेस्ट के लिए भी यूज किया जाता है आस्क का। तो अभी फ़िलहाल इसको हम लोग कैंसिल करेंगे, और चूंकि ये प्रोहिबिशन का था, प्रोहिबिशन के लिए हम लोग वार्न का यूज़ करते हैं, यहाँ पे वार्न लिखा हुआ है, ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ देखिए नेवर टेल लाई, अब आप इस तरीके के क्वेश्चन को बना सकते हैं। यहाँ देखिए not to tell, not to tell, ये कैंसिल हो गया, ये नॉट टू टेल तो ये पहले ही कैंसिल हो गया, सॉरी।
तो ये पहले ही कैंसिल हो गया, अभी इन्हीं तीनों में से कोई होगा। तो यहाँ देखिए रेस्ट्रिक्ट है, यहाँ देखिए टोल्ड है और यहाँ देखिए सेड है, तो ये कैंसिल और ये कैंसिल, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। इस तरीके से हम लोग आसान तरीके से इन सारे क्वेश्चन को बनाते हैं। तो अब आप ऐसे आसान तरीके क्वेश्चन को बना सकते हैं। अब हम यहाँ से आगे चलते हैं लेकर ये थोड़ा सा बड़ा टाइप का क्वेश्चन है, ये इसको हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। हाँ, एक बात और आपको हम बताते चले कि रिपोर्टिंग वर्ब से को कभी-कभी एडवाइज या सजेस्ट में भी कन्वर्ट किया जा सकता है, चाहे वो ऑर्डर का हो या प्रोहिबिशन का हो। ऑर्डर का रहेगा तो उस सेंटेंस में नो नॉट नेवर का यूज नहीं किया गया हुआ रहेगा, और यदि प्रोहिबिशन का होगा तो एडवाइज या सजेस्ट के साथ, एडवाइज या सजेस्ट के साथ आपको नो नॉट नेवर देखने को मिलेगा। चलिए यहाँ ये इस क्वेश्चन में हम लोग देखें, ये देखिए आपको एडवाइस दिखाई दिया, ये देखिए नॉट टू को दिखाई दिया, नॉट टू को दिखाई दिया, ये नॉट टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अर्थात ये क्या है, ये है प्रोहिबिशन वाला, ठीक है। तो आ जाइए सिर्फ इसी को हम लोग चेक करना शुरू करें। ये देखिए डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव है, ये कैंसिल हो गया। ये देखिए प्रोहिबिशन है, ये प्रोहिबिशन है क्या, नहीं है, तो ये कैंसिल हो गया। ये फोर्थ वाले को हम लोग देखें, ये देखिए too fast, don't go too fast, don't go too fast, ये भी हो सकता है, ठीक है। अर्थात इन्हीं तीनों में से कोई एक आंसर होगा, सॉरी चार में से दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गए ऑलरेडी, अब इन्हीं दोनों में से कोई एक आंसर हमारा बनेगा। अब यहाँ देखिए द मदर से don't go too fast, don't go too fast while reciting your. अब इसमें क्या करेंगे हम लोग, इसमें हम लोग पर्सन पे ध्यान देंगे। यहाँ क्या लिखा हुआ है, हर। अब हर चेंज हुआ होगा किसके अकॉर्डिंग, तो ये देखिए हर मदर, ठीक है, माँ के अकॉर्डिंग, क्योंकि माँ क्या है, मदर क्या है, फीमेल है। तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पे कोई फर्स्ट पर्सन रहा होगा, फर्स्ट पर्सन रहा होगा, वही चेंज करेगा रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अर्थात यहाँ पे हमें ढूंढने की जरूरत है आई, क्या ढूंढने की जरूरत है, आई, ठीक है, आई ढूंढने की जरूरत है। या दूसरा केस हो सकता है कि यदि जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये सेट लिखा हुआ है, ठीक है, रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट नहीं है, तो दूसरे केस में ये हो सकता है कि या तो यहाँ पे पहले आई होना चाहिए था, ठीक है, डायरेक्ट में आई यदि हमें ऑप्शन में दिखाई न पड़े तो हम यहाँ पे सेकंड पर्सन ढूंढेंगे और सेकंड पर्सन में रिपोर्टिंग वर्ब का जो ऑब्जेक्ट लिया गया होगा, जो हम लोग अज्यूम किए होंगे, माने होंगे, जिसकी चर्चा हमने आपके साथ narration के फर्स्ट क्लास में की थी, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग यदि हम वहाँ पे यू का यूज़ करें, you family का यूज़ करें, ठीक है, जैसे हर पोएम है तो यू का क्या हो जाएगा, योर पोएम हो जाएगा। तो यदि हम वहाँ पे यू फैमिली का यूज़ करें तो वो चेंज करेगा रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। रिपोर्टिंग वर्ब का यदि अपना ऑब्जेक्ट नहीं हो तो हमने आपको narration के फर्स्ट क्लास में बताया था, आपको कोई ना कोई ऑब्जेक्ट मानना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है दोनों ऑप्शन में, यहाँ पे लिखा हुआ है हर, यहाँ पे लिखा हुआ है योर। तो हम हर को प्रेफर नहीं करेंगे, हम प्रेफर करेंगे चेंज करने वाले को, अर्थात हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं इस क्वेश्चन में। ये भी देखिए थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन हम लोगों को दिखाई दे रहा है। यहाँ भी देखिए आप कैसे चेक करेंगे इसको, नॉट टू वेट मिल गया, तो ये देखिए डोंट वेट, नॉट वेट होगा नहीं, ये डोंट वेट ये हो सकता है, ये डोंट वेट ये भी हो सकता है, ठीक है। अब आ जाइए लेफ्ट वाले पार्ट में। अब लेफ्ट वाले पार्ट में आ जाए, हम लोगों को क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे, टोल्ड दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब टोल्ड दिखाई दे रहा है तो जरा हम लोग इसको चेक करें। ये देखिए सेट टू हो सकता है, ये सेट टू हो सकता है, बट ये पहले ही कैंसिल हो चुका है। ये सेट टू ये भी हो सकता है, ये भी सेट टू ये भी हो सकता है, मतलब यहाँ से हमारा डाउट क्लियर नहीं हो रहा है। अब हमें क्या चाहिए, तो अब हमें अदर पर्सन की ज़रूरत है। यहाँ देखिए हिम लिखा हुआ है, तो या तो हम इसको फोकस करें या इसको फोकस करें, या वुड भी लिखा हुआ है हम इसको फोकस कर लें, ठीक है। ये इन सबों को छोड़ दें, हम यहाँ सीधा आ जाएं। ये देखिए दैट नाइट आपको दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब ये है कि जब इनडायरेक्ट है, इनडायरेक्ट में दैट नाइट लिखा है, मतलब डायरेक्ट में क्या लिखा होगा, दिस नाइट लिखा होगा। तो चलिए जो हमारा प्रोबेबल आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सी और डी, इन तीनों में हम चेक करना शुरू करें। दिस नाइट कहाँ पे है, यहाँ देखिए that night cancel. Option number C में देखें टू नाइट लिखा है, टू नाइट का दैट नाइट में भी हो सकता है। ये देखिए टू, यहाँ पे दैट नाइट, तो ये भी कैंसिल हो गया, ये बचा टू नाइट। तो या तो टू नाइट होगा या तो दिस नाइट होगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर बन गया हमारा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, अभी ये कुछ आसान टाइप के क्वेश्चन, इनको आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं। अब हम लोग यहाँ से आगे चलेंगे और अब हम लोग चलेंगे प्रोहिबिशन के बाद रिक्वेस्ट की तरफ। अब देखिए रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस को हम लोग कैसे पहचानेंगे। रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस को पहचानना बेहद आसान है। आप कैसे पहचानेंगे, तो ये जो डबल इन्वर्टेड कॉमा में सेंटेंस लिखा होता है, इसमें आप कहीं भी देखेंगे प्लीज़ या काइंडली लगा होगा। क्या लगा होगा, प्लीज़ या काइंडली। आमतौर पे, सामान्य तौर पे ये या तो सेंटेंस के बिगिनिंग में लगा होता है या सेंटेंस के एंडिंग में लगा होता है। या तो बिगिनिंग में लगा होगा या तो एंडिंग में लगा होगा। प्लीज़ या काइंडली इन दोनों में से कोई भी, प्लीज़ या काइंडली इन दोनों में से कोई भी, प्लीज़ या काइंडली इन दोनों में से कोई भी, आप इस बात का ध्यान रखिए। इसके बारे में हमने आपको वॉइस में भी बताया था कि ऑर्डर वाले को कैसे पहचानना है, प्रोहिबिशन को कैसे पहचानना है, रिक्वेस्ट वाले को कैसे पहचानना है, ठीक है। अब इस रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस का आरएस का जब भी कभी आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएंगे तो रिपोर्टिंग वर्ब जो से होता है उसको हम लोग आस्क में, सॉरी, उसको हम लोग रिक्वेस्ट में कन्वर्ट करते हैं। आस्क मिलता है बट वो टीयर टू में मिलता है, ठीक है। इम्प्लोर में कन्वर्ट करते हैं, इम्प्लोर भी आपके टीयर टू में देखने को मिलता है, ठीक है। अर्ज में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। इस टाइप के किसी भी सिनोनिम्स में हम लोग इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, बट टीयर वन में आपको जो ज़्यादातर दिखाई पड़ता है वो या तो रिक्वेस्ट में दिखाई देगा या अर्ज में दिखाई देगा, ठीक है। चलिए तो फटाफट इनके क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पे लगाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ देखिए, और फिर इसमें भी हम लोग क्या करते हैं, तो इसमें भी इस डबल इन्वर्टेड कॉमा को जब हटाते हैं डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में, तो यहाँ भी हम लोग किसका यूज़ करते हैं, टू का यूज़ करते हैं। और डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जब हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो प्लीज़ या काइंडली यहाँ जो भी वर्ड लगा होता है हम लोग इसको क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। प्लीज़ या काइंडली को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं।
डबल इन्वर्टेड के बदले क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं, ठीक है। तो देखिए अब सिंपली हम इसको अगर चेक करें तो हमारा आंसर क्या बनना चाहिए, टू वेट बनना चाहिए। क्या बनना चाहिए, टू वेट। और हियर का क्या बनना चाहिए, देयर, ठीक है। आ जाइए टू वेट देयर, तो चेक कर लें टू वेट देयर है क्या, नहीं है। टू वेट देयर है, नहीं है। इसमें चेक करें टू वेट देयर है, हाँ है। इसमें देखें टू वेट देयर है, नहीं है, नहीं है, तो ये भी कैंसिल हो गया। इसमें देखें टू वेट देयर है क्या, नहीं है, तो ये भी कैंसिल हो गया। करेक्ट आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। लेफ्ट पार्ट से कोई मतलब ही नहीं है। अब देख लीजिए इसमें भी आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ रिक्वेस्ट दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़े हम लोग, यहाँ भी देखिए इसी तरीके से हम लोग बनाएंगे। तो यहाँ हमें आंसर के रूप में क्या चाहिए, तो हमें चाहिए यहाँ पे, हम लोग को यहाँ पे क्या चाहिए, तो यहाँ पे इसको रिमूव करेंगे, लगाएंगे टू, तो क्या मिलेगा, टू लेट, ठीक है, टू लेट। अब मी का क्या बन जाएगा, मी का क्या बनेगा, काव्या के अकॉर्डिंग हर बनेगा, ठीक है, काव्या के according her, to let her, to let her wear, ये देखिए टू लेट हर वियर, इसमें देखिए टू लेट हर वियर है क्या, नहीं है, तो ये कैंसिल हो गया। इसमें देखिए टू लेट हर वियर है, नहीं है, तो ये भी कैंसिल। इसमें देखिए टू लेट हर वियर है, हाँ है। अब योर किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, योर चेंज करेगा मदर के अकॉर्डिंग, तो इसके साथ भी क्या आ जाएगा, ये भी मदर के अकॉर्डिंग चेंज करेगा, फिर हो जाएगा her. To let her wear, sorry इसमें मी लिखा हुआ तो ये भी कैंसिल हो गया। अब एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो आगे दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ देखिए टू लेट मी वियर था, जबकि क्या चाहिए था हमें, टू लेट, ये मी फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, काव्या के अकॉर्डिंग, तो लेट हर होना चाहिए था। यहाँ पे लेट मी लिख दिया गया, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर कैंसिल। तो आगे दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको ज़रा ध्यान दीजिए। यहाँ देखिए सबसे पहले, यहाँ देखिए सबसे पहले आपको क्या दिखाई दे रहा है, क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है, अर्थात ये इंटरोगेटिव आपको दिखाई दे रहा है। और ये देखिए इसमें प्लीज़ भी लगा हुआ है, तो इंटरोगेटिव भी हो गया, ये हेल्पिंग वर्ब से शुरू भी हो रहा है, कोई भी हेल्पिंग वर्ब या मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब से ये शुरू भी हो रहा है। ये इंटरोगेटिव भी आपको दिखाई दे रहा है और रिक्वेस्ट वाला भी दिखाई दे रहा है, दो दो कॉन्सेप्ट एक साथ। तो इसमें आपको जरा सा भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। प्लीज़ या काइंडली को क्या करेंगे, रिमूव करेंगे, और इसी को नहीं, इसके पहले वाले इन सारे सेक्शन को हम लोग क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। अब हम शुरू कहाँ से करेंगे, तो टू राइट से, किससे, टू राइट से। अब आ जाइए राइट साइड वाले पार्ट को हम लोग ढूंढना शुरू करें। यहाँ देखिए टू राइट है क्या, नहीं है, कैंसिल। इसमें देखिए टू राइट है क्या, नहीं है, कैंसिल। इसमें देखिए टू राइट है, है। इसमें देखिए टू राइट है क्या, यहाँ मिला टू राइट, ठीक है। अब हमारा आंसर इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक और कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिला, तीसरा कॉन्सेप्ट भी इसमें यूज किया गया। एक तो इंटरोगेटिव प्लस रिक्वेस्ट, और ये देखिए जो सूची नाउन है इसको देखिए यहाँ पे कॉमा से सेपरेट किया हुआ है। मतलब क्या है कि जब इनडायरेक्ट में जाएंगे तो इस रिपोर्टिंग वर्ब से का ये क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट, अर्थात हमें लिखना होगा सरिता सेड का जो भी आप बनाएं, टोल्ड बनाएं, ठीक है, रिक्वेस्ट बनाइए, अर्ज बनाइए, उसका ये ऑब्जेक्ट बनेगा। तो अब हमारे पास ये दो ऑप्शन है, ठीक है। तो आ जाइए इन दोनों को हम लोग यहाँ पे चेक करना शुरू करें। ये देखिए रिक्वेस्टेड सूची, रिक्वेस्टेड सूची, यहाँ देखिए टू लगा हुआ, यहाँ देखिए दैट लगा, दैट लगा, इसलिए ये कैंसिल, करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि हम लोग रिक्वेस्ट वाले क्वेश्चन का भी आंसर कर पा रहे हैं। अब ये देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा सा है और बड़ा होने के साथ साथ थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी आपको लगता है या लग सकता है। तो आइए इसको भी हम लोग बनाना शुरू करें। देखिए प्लीज़ की जगह क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे टू, ये सब हटाएंगे, इसके जगह टू, तो टू टेल भारत, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा और हम क्या चेक कर सकते हैं, तो हम चेक कर सकते हैं टुमारो। पहले सारे सेंटेंस में देख लीजिए टुमारो का क्या यूज़ किया, यहाँ टुमारो यूज़ कर ले, ये पहले ही कैंसिल हो गया, इसमें भी टुमारो यूज़ कर ले, ये पहले ही कैंसिल हो गया। टुमारो का क्या होगा, नेक्स्ट डे होगा, तो यहाँ भी नेक्स्ट डे, यहाँ भी नेक्स्ट डे, ये पार्ट हो गया। अब हमें क्या यूज़ करना था, तो to tell Bharat, to tell Bharat, और ये विल का क्या बनेगा, वुड बन जाएगा, विल का वुड। तो टू टेल भारत चेक करें हम लोग, to tell Bharat, to inform Bharat, ये देखिए टू इन्फॉर्म भारत, ये देखिए प्लीज टू टेल भारत, ठीक है। और यहाँ पे देखिए विल का यूज़ कर लिएगा, ये रहा विल, तो विल के कारण ये कैंसिल, यहाँ रहा वुड, ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको बियर करना पड़ता है, ये इन्फॉर्म वगैरह में कभी-कभी चेंज होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब ऐसे ये कुछ आसान टाइप के क्वेश्चन है, इनको आप बना सकते हैं, भले दिखने में बड़ा सा है। आइए इसको हम लोग देखें, इसमें फिर कुछ खास है आपके लिए। यहाँ पे क्या खास है, देखिए आपको दो बार प्लीज़ प्लीज़ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, फिर यहाँ पे डोंट प्लस ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात एक तरफ ये रिक्वेस्ट नजर आता है, दूसरी तरफ ये प्रोहिबिशन नजर आता है, फिर फंस गए हम लोग, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब आ जाइए हम लोग क्या करेंगे, ये सारा प्लीज़ वगैरह का जो सेक्शन है इन सबको हम लोग क्या कर देंगे, हटा देंगे। अब चूंकि इसमें प्लीज़ प्रेजेंट था ना, प्लीज़ प्रेजेंट था, इसलिए ये क्या माना जाएगा, तो इसको हम लोग मानेंगे रिक्वेस्ट, ठीक है। अब रिक्वेस्ट के लिए हम लोग देखिए बेग का यूज भी करते हैं, तो आस्क पहले कैंसिल हो गया, आस्क देखते के साथ कैंसिल हो गया, बेग, इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए नॉट टू डू, चूंकि सेंटेंस नेगेटिव था तो नॉट टू डू, और ये देखिए सो दैट, तो सो दैट का यूज़ हम करते नहीं हैं, ठीक है। हम लोग क्या यूज़ करते हैं, या तो दैट का यूज़ करते हैं, या सिंपली चूंकि ऑर्डर है, प्रोहिबिशन है, रिक्वेस्ट है, तो वहाँ पे हम लोग टू का यूज़ करते हैं, ना कि दैट का यूज़ करते हैं। तो ये option number C cancel, correct answer बना ऑप्शन नंबर ए। बात समझ में आई, ठीक है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, और अब इनके बाद हम लोग फिर चलते हैं कुछ नए टाइप के क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर आपको थोड़ा सा बढ़िया सा क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। क्या है भाई इसकी अच्छी विशेषता, ये फॉर गिव में देखिए ये क्वेश्चन आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करता है।
Forgive me but this dress is already sold. मतलब मान लीजिए कोई कस्टमर है, किसी दुकान में गया, वहाँ कोई कोई सेल्स गर्ल थी, लड़की थी, उसे बोला कि भाई ये वाला कपड़ा मुझे चाहिए, तो लड़के ने इनकार किया, उसने सीधा कहा भाई क्षमा कीजिए, ये जो कपड़ा है पहले से बिक चुका है, ठीक है। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन का जब भी कभी आपको आंसर करना हो, एक तो ऐसे क्वेश्चन आपके टीयर वन में रेयर मिलेंगे, रेयर मिलेंगे, ये सब मेंस में मिलेंगे ज़्यादातर आपको, ठीक है। फिर भी एक आध क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, कभी-कभी किसी एक सेट में ऐसा देखने को मिल सकता है, मिल सकता है, इसलिए आइए हम लोग इसको देखना यहाँ शुरू करते हैं। अब देखिए जो लड़की है, जो सेल्समैन, जो सेल्स गर्ल है, वो क्या कर रही है, फॉरगिव मी, मुझे क्षमा कीजिए, मतलब वो पोलाइट वर्ड का यूज़ कर रही है, ठीक है। यहाँ देखिए सेड that, ये सिंपली स्टेटमेंट इशू कर रहा है, इसलिए ये हमारा आंसर होगा नहीं, ये आंसर पहले ही कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए सेड टू, तो सेड टू का यूज़ हम लोग इनडायरेक्ट में नहीं करते, इसलिए ये भी कैंसिल। यहाँ देखिए आस्क टू, तो आस्क के साथ टू आता नहीं, इसलिए ये भी कैंसिल। अब एक ही ऑप्शन बचा हमारा beg, correct answer is option number B, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग इन सारे क्वेश्चन से बाहर चलते चलते ऑप्टेटिव में। अब देखिए ऑप्टेटिव सेंटेंस को आप पहचानेंगे कैसे, कैसे पहचानेंगे कि जो दिया हुआ सेंटेंस है ये ऑप्टेटिव है। तो देखिए कई बार आप स्टोरीज जो देखते हैं, सुनते हैं या पहले से भी आप जानते हैं, उसमें हम लोग इस तरीके के वर्ड का अक्सर यूज़ करते हैं। काश राजा दीर्घजीवी होता, काश तुम सफल हो जाते, नहीं जैसे कांग्रेस वाले, जैसे अभी देखिए रिसेंट में यूपी में चुनाव हुआ, तो जो सपा सपोर्टर हैं वो ये मना रहे होंगे काश हमारे जो अखिलेश यादव हैं वो मुख्यमंत्री बन जाते, काश सपा जीत जाती। अब बीजेपी इनकेस मान लीजिए हार जाती, जैसे कांग्रेस मान लीजिए हार गई, तो कांग्रेस हार गई तो कांग्रेस वाले, बसपा हार गई तो बसपा वाले, ओवैसी की पार्टी हार गई तो ओवैसी की पार्टी वाले, मतलब जिस किसी भी पार्टी का हार हुआ वो लोग आ, मना रहे होंगे या वो लोग ऐसे स्टेटमेंट इशू करते हैं, काश हमारी पार्टी जीत गई होती, ठीक है, काश बीजेपी हार गई होती। तो कोई भी पार्टी हो तो कोई हारेगा कोई जीतेगा, ये जीतना और हारना तो लगा रहता है, ठीक है, एक ही सिक्के के दोनों पहलू हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है। काश राहुल गांधी प्रधानमंत्री बन गए होते, ठीक है, इस तरीके का जो स्टेटमेंट हम लोग यूज करते हैं, तो ये तो पॉजिटिव स्टेटमेंट हो गया। जैसे आप कभी रामायण देखे होंगे तो आप याद कीजिए रामायण में जो इंद्रजीत होता है, मेघनाथ होता है, रावण का जो लड़का होता है, वो जब राम लक्ष्मण से युद्ध करने के लिए जाने वाला होता है तो युद्ध पर जाने से पहले अपने पिता अर्थात रावण के पास आता है और रावण का चरण स्पर्श करके प्रणाम करता है। रावण का जरा स्टेटमेंट आप सुनिए क्या था, रावण का स्टेटमेंट क्या था, विजयी भव, मतलब वो क्या कर रहा है, अपने बेटे को आशीर्वाद दे रहा है।
ठीक है। और इसी प्रकार से मान लीजिए यदि कोई किसी को कहता है काश तुम बर्बाद हो जाओ, तुम मिट्टी में मिल जाओ, ठीक है, तुम्हारे ऊपर आसमान टूट पड़े, मतलब आसमान टूट पड़े मतलब क्या, मुसीबत का पहाड़ टूट पड़े, मतलब वो क्या कर रहा है, उसको कर्ज कर रहा है, अभिशाप दे रहा है, उसको बद्दुआ दे रहा है, श्राप दे रहा है। बात समझ में आ रही है? अब ये सब बातें, ये सब किस्से कहानियाँ हम आपको क्यों सुना रहे थे? ये सब किस्से कहानी हम आपको इसलिए सुना रहे थे क्योंकि ऑप्टेटिव सेंटेंस में जो रिपोर्टिंग वर्ब होता है, जो रिपोर्टिंग वर्ब होता है वो किस में चेंज करेगा, इसका अपना कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, वो डिपेंड करता है आरएस के टोन पे। आरएस यदि आशीर्वाद वाला होगा तो ब्लेस का यूज करेंगे, ठीक है। आरएस वाला एंजॉय, आरएस यदि एंजॉय टाइप का होगा तो एंजॉय वाला यूज करेंगे। आरएस यदि किसी की इच्छा होगी तो विश या डिजायर में क्रिएट करेंगे। आरएस यदि अर्थात डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस है वो किसी को अभिशाप दे रहा होगा, बद्दुआ दे रहा होगा तो उसको कर्स में चेंज करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके के रिलेटेड वर्ड में हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब से को चेंज करते हैं डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में। क्लियर बात समझ में आई? इसलिए डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में अब जब हम लोग जाएंगे ऑप्टेटिव सेंटेंस में तो इसमें हम इन चीज़ों को ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। हाँ, हम सिर्फ उसको रिलेट करने का प्रयास करेंगे कि उसके टोन से मिलता जुलता है या नहीं, ठीक है। अब ऑप्टेटिव सेंटेंस को आप पहचानेंगे कैसे? तो ऑप्टेटिव सेंटेंस हमेशा शुरू होता है किससे? मे से। सेंटेंस के बिगिनिंग में क्या लगा रहेगा? मे लगा रहेगा, ठीक है। सेंटेंस हमारा शुरू ही होगा मे से, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो इसको हम इंटरोगेटिव नहीं, यहाँ पे सेंटेंस के लास्ट में आपको लगा हुआ दिखाई देगा फुल स्टॉप। क्या दिखाई देगा? फुल स्टॉप, ठीक है, न कि नोट ऑफ इंट्रोगेशन, ये आपको दिखाई नहीं देगा, आपको दिखाई देगा ये, ठीक है। बात समझ में आई? अब आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं तो आपके डाउट थोड़े ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर होंगे। यहाँ पे देखिए मे गॉड, देखिए किससे शुरू हो रहा है? मे से शुरू हो रहा है। किससे शुरू हुआ? मे से। यहाँ देखिए may God grant peace to the departed, मतलब जो मृतक है, कोई मर गया है, किसी की मृत्यु हो गई है, तो मरणोपरांत हम लोग क्या करते हैं, उसके मृत आत्मा की शांति के लिए कामना करते हैं। जैसे कुछ दिनों पहले लता मंगेशकर की मृत्यु हो गई, तो पूरे भारतवर्ष में ही नहीं, पूरे इंडिया में ही नहीं, बल्कि पूरे अक्रॉस द वर्ल्ड जितने भी उनके वेलविशर्स थे, जितने भी उनके चाहने वाले थे, हम सबों ने भी उनके मृत आत्मा की शांति के लिए रिक्वेस्ट किया। हम सबों ने क्या किया, भगवान से प्रार्थना किया। ये हम सबों की इच्छा थी कि उनकी आत्मा को शांति मिले। तो अब इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, भगवान से क्या करते हैं, प्रार्थना करते हैं। अब भगवान से लड़ाई तो हम लोग कर नहीं सकते, भगवान को आशीर्वाद दे नहीं सकते, भगवान को श्राप दे नहीं सकते। दे सकते हैं क्या? नहीं दे सकते।
ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग उससे रिलेटेड वर्ड में इसको चेंज करते हैं। और अब आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जो डबल इन्वर्टेड कॉमा था, डबल इन्वर्टेड कॉमा के बदले हम लोग ऑर्डर में, प्रोहिबिशन में, रिक्वेस्ट में क्या यूज़ कर रहे थे, टी ओ टू का यूज़ कर रहे थे। ठीक है, इंटरोगेटिव सेंटेंस में हम लोग क्या यूज़ कर रहे थे, तो इफ़ या वेदर का यूज़ कर रहे थे। यहाँ पे ना तो इफ़ का यूज़ होगा, ना वेदर का यूज़ होगा, ना टू का यूज़ होगा। यहाँ पे फिर से किसका यूज़ होता है, तो यहाँ पे फिर से यूज होता है कंजक्शन that का। किसका यूज होता है, दैट का। ठीक है, बात समझ में आई। तो देख लीजिए यहाँ पे that available है, यहाँ that available है, यहाँ that available है, यहाँ दैट नहीं है। सबसे पहले भगा दीजिए इसको। और दूसरा क्या काम करते हैं कि ये जो सेंटेंस ऑप्टेटिव है इसको फिर से अफर्मेटिव में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये ठीक वही बात है जैसे हमने आपको इंटरोगेटिव पढ़ाया था, तो हमने आपको बताया था कि आर एस यदि इंटरोगेटिव हो तो जब इनडायरेक्ट में हम लोग उसको कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पे दैट के, सॉरी, if या वेदर के बाद, इफ़ या वेदर के बाद हम लोग उसको अफर्मेटिव बनाकर लिखते हैं। बात समझ में आई कि नहीं? ठीक है, चलिए तो फिर दिल को थाम के रखिए, इसको कहीं भटकने मत दीजिए, घूमने मत दीजिए, ठीक है, वरना दिल घूमे चक्कर खाए। आगे की बातें आप जानते ही हैं। तो चलिए अब इसके आगे की चीज़ों को हम लोग यहाँ पे देखना शुरू करें। यहाँ देखिए God will grant peace to the departed, यहाँ देखिए द गॉड विल है, जबकि ये कहाँ है, पास्ट में। पास्ट में तो विल तो होगा नहीं, ये कैंसिल हो गया। पास्ट में तो यहाँ वुड हो सकता है, यहाँ पे मे होगा नहीं, मे यदि है तो मे का माइट बनाना पड़ेगा, इसलिए ये ऑप्शन नंबर सी कैंसिल हो गया, ऑप्शन नंबर ए कैंसिल हो गया, डी पहले कैंसिल था, करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर बी। आइए एक दो और क्वेश्चन इस पैटर्न का हम लोग बनाते हैं। यहाँ देखिए may you get success in life, जैसे मान लीजिए आप SSC का एग्जाम देने जा रहे हो, आप SSC का एग्जाम देने जा रहे हो, घर से निकलने के पहले आप अपनी माँ को प्रणाम कीजिएगा, पापा को या कोई भी बड़ा व्यक्ति हो, घर का सदस्य हो, उनको आप यदि प्रणाम करते हैं तो आपकी मम्मी आपको क्या आशीर्वाद देती है, जल्दी से नौकरी लग जाए तुम्हारी, ठीक है, आप यदि लड़के हैं तो, तो फिर शादी विवाह हो तुम्हारी, बहू को घर लाएं, और आप यदि फीमेल हैं तो जल्दी से नौकरी लग जाए तुम्हारी, फिर तुम्हारे हाथ पीले करें, नाती पोता खिलाएं, वगैरह वगैरह। बात समझ में आ रही है। इस तरीके का पॉजिटिव बातों को वो लोग एक्सप्रेस करते हैं, मतलब वो क्या कर रहे हैं, आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। अब यदि वो भगवान का नाम लेके आपको आशीर्वाद दें, भगवान तुमको तुम्हारे एग्जाम में जल्दी सफल कराएं, ठीक है, तो अब वो क्या करेंगे, वही हो गया प्रे वाला सेंस, ठीक है, लेकिन भगवान के नाम का यदि यूज़ नहीं किया गया तो वही हो गया ब्लेस। बात समझ में आ रही है। अब आ जाइए सिंपली हम लोग इसको चेक करें कि हम लोग इसको किस में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले ये यहाँ पे ध्यान दीजिए, यू यू क्या है, सेकंड पर्सन किसके अकॉर्डिंग, मी के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, आई। देखिए आई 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 आई, ये हो गया। अब देखिए ये मे है, तो मे है तो सबसे पहले मे का यूज़ तो होगा नहीं, यहाँ पे मे है कैंसिल हो गया। माइट हो सकता है, माइट हो सकता है, माइट हो सकता है, ठीक है, ये हो सकता है।
अब आ जाइए, ये क्या हो सकता है, टोल्ड, ये टोल्ड, ये टोल्ड, ये क्या है, विश। तो ये क्या था, किसी का विश था, हमने इसको कन्वर्ट कर दिया विश में, करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट, अब इस तरीके के क्वेश्चन को आप आसान तरीके से बना ही सकते हैं। अब आइए एक और इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करें। Bunty says I may not come for the practice today. हो सकता है कि आज हम प्रैक्टिस के लिए नहीं आए, ठीक है, जो हो सकता है दोनों दोस्त होंगे, ठीक है, बंटी और बबली टाइप से, ठीक है। तो अब इस टाइप के सेंटेंस को हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे, सबसे पहले ये देखिए। अब इसमें देखिए ये मे कहाँ लगा हुआ है, मे अंदर लगा हुआ है, तो इसको देख के घबराने की जरूरत नहीं है कि सर ये मे लगा हुआ तो है लेकिन ये मे बिगिनिंग में नहीं है, इसलिए ये ऑप्टेटिव नहीं है। समझने और समझाने की बात इसमें ये है, ठीक है। आपके दिमाग में सेट कर जाता है, अच्छा मे दिखा, मे दिखा और यहाँ पे फुल स्टॉप दिखा, अच्छा ये तो ऑप्टेटिव है, ऐसा नहीं है, ये नॉर्मल सा सेंटेंस है। तो नॉर्मल तरीके से ये बनेगा। आई का क्या करेंगे, बंटी के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे। तो देखिए सब में क्या लगा हुआ है, ही लगा हुआ है। अब मे का क्या बना देंगे, माइट बना देंगे, तो ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये बन गया माइट, ठीक है। अब फिर टुडे का क्या हो जाएगा, दैट डे, तो देखिए ऑप्शन नंबर सी में दैट डे है, हो गया हमारा आंसर। आगे तो अब चलिए इनसे बाहर चलते हैं हम लोग, और अब हम लोग सीधा चलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में। कहाँ चलते हैं, तो अब हम लोग चलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में। ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस क्या होता है भाई, एक्सक्लेमेशन समझते हैं आप। जैसे आप इंग्लिश में यदि बात करें तो hip hip hurray, oh my God, ouch, oh my God. हम लोग अक्सर इस तरीके के वर्ड को सुनते हैं या डे टू डे लाइफ में इसको यूज भी करते रहते हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यदि इस टाइप के वर्ड आपको कहीं भी किसी भी आरएस में लगे हुए दिखाई दें और उसके साथ आपको सबसे इनको पहचानना सबसे ज़्यादा आसान इसलिए है क्योंकि ये जो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हैं इसमें नॉर्मली आप देखेंगे तो ये नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन आपको दिखाई पड़ जाता है। तो ये नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन को जैसे ही आप देखते हैं वो आरएस वाले पार्ट में यदि ये आपको दिखाई देता है और आरएस वाले पार्ट में ही दिखाई देता है, ठीक है, रिपोर्टिंग वर्ब वाले पार्ट में ये कभी आपको दिखाई नहीं देगा। तो जैसे ही ये साइन आपको कहीं भी आरएस में दिखाई देता है, डबल इन्वर्टेड कॉमा में कहीं भी लगा हुआ दिखाई दे, बिगिनिंग में दे, एंडिंग में दे, अब ये सेंटेंस या इस सेंटेंस को, इस आरएस को हम लोग क्या मानेंगे, तो इसी आरएस को हम लोग मानते हैं एक्सक्लेमेटरी। क्या मानते हैं, तो इसी रिपोर्टेड स्पीच को हम लोग मानते हैं एक्सक्लेमेटरी। क्या मानते हैं, एक्सक्लेमेटरी मानते हैं, ठीक है। अब जब ये एक्सक्लेमेटरी हो जाता है तो हम लोगों को क्या चेंज देखने को मिलता है, हम लोगों को बड़ा इंपॉर्टेंट एक चेंज देखने को मिलता है कि ये जो रिपोर्टिंग वर्ब से होता है, सेज होता है या सेड होता है, हम सबको सिंपली से के नाम से कॉल कर रहे हैं क्योंकि ये से के पांचों में से कोई भी फॉर्म हो सकते हैं।
ठीक है, से, सेड, सेड, सेइंग, सेज, पांचों में से कोई भी फॉर्म हो सकता है, ठीक है। सेल विल के साथ से हो सकता है, तो हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हम सबको से के नाम से बुलाते हैं, ठीक है। तो यदि रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टेड स्पीच हमारा एक्सक्लेमेटरी हो, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा हुआ हो, ये पहले टाइप का एक्सक्लेमेटरी हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो एक्सक्लेमेटरी का टाइप वन अभी आपको हम पढ़ा रहे हैं। टाइप वन में नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन इस टाइप का सिंबल आपको लगा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो ये जो रिपोर्टिंग वर्ब से होता है, रिपोर्टिंग वर्ब जो से होता है, इस रिपोर्टिंग वर्ब से को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, इस रिपोर्टिंग वर्ब से को हम लोग एक्सक्लेम में यूज कर कन्वर्ट करते हैं। किसमें, एक्सक्लेम में कन्वर्ट करते हैं। और एक्सक्लेम के साथ एक प्रीपोजिशन बार बार यूज होता है, with, exclaim with, exclaim with. अब एक्सक्लेम विथ के बाद जो वर्ड यूज किया जाता है वो बार बार चेंज कर सकता है। कैसे चेंज करता है, जैसे ये देखिए, अब इसका यूज हम लोग कब करते हैं, दुख को एक्सप्रेस करने के लिए, सैड को एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है। जैसे हम लोग आउच का यूज करते हैं पेन को एक्सप्रेस करने के लिए, तो पेन होगा तो एक्सक्लेम विथ पेन, ये होगा एल एस तो यूज करेंगे एक्सक्लेम विथ सैडनेस या एक्सक्लेम विथ प्लाइट, ठीक है। दुख या दुख से रिलेटेड कोई भी वर्ड या उसका सिनोनिम्स हम यूज करेंगे कब, कहाँ, एक्सक्लेम विथ के बाद, एक्सक्लेम विथ के बाद। अब जैसे मान लीजिए कहीं लगा हो ब्रेवो, तो ब्रेवो का यूज कब करते हैं, किसी का प्रशंसा करने के लिए, ठीक है। क्या करने के लिए, किसी का प्रशंसा करने के लिए। तो एक्सक्लेम विथ और प्रशंसा वाला कोई भी वर्ड हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। प्रशंसा से रिलेटेड कोई भी वर्ड हम यूज कर सकते हैं, जैसे अप्लॉज यूज कर सकते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से अब यहाँ पे चीज़ें फिक्स नहीं है, वो बार बार चेंज करेगी और उनको चेक करने का द बेस्ट तरीका है कि आप उसके लिए आरएस का जो टोन है उसको समझिए, ठीक है। और ये सब भी कब करेंगे, ये सब बाद में करेंगे, पहले राइट साइड वाले पार्ट को अर्थात आरएस को हम लोग चेंज कर लेंगे। और आरएस में जो एक्सक्लेमेटरी वर्ड लगे होते हैं, जब हम लोग उसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो एक्सक्लेमेटरी वर्ड को हम लोग रिमूव कर देते हैं, उसको सिंपल सा सेंटेंस बनाते हैं और सिंपल से सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम लोग कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप राइट साइड वाले आरएस वाले पार्ट को चेक कर लीजिएगा। आरएस वाले पार्ट से यदि आपका ऑप्शन क्लियर नहीं होता है, उसमें कहीं डाउट बचा हुआ रहता है, तब हम लोग चलेंगे रिपोर्टिंग वर्ब की तरफ। बात समझ में आई? चलिए तो आइए अब इस पैटर्न के कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ से देखना शुरू करें। उनको देखने के पहले यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे कुछ वर्ड हमने लिख रखे हैं, जैसे ओ माई गॉड का यूज़ कब करते हैं, तो सरप्राइज, एंगर या शॉक, एस्टोनिश को एक्सप्रेस करने के लिए। हिप हिप हुर्रे का यूज़ कब करते हैं, किसी सेलिब्रेशन के लिए या अप्रूवल के लिए। ब्रेवो एडमायरेशन, प्रशंसा। अब ये देखिए एडमायरेशन के जगह, एडमायर के जगह आप एडमायर से रिलेटेड कोई भी दूसरा सिनोनिम्स यूज कर सकते हैं। हुर्रे का यूज कब करते हैं, जॉय के लिए। ओह, एलएस, अह।
इन तीनों का यूज़ कब करते हैं? तो सौरो को एक्सप्रेस करने के लिए, आउच, पेन, हा हा कब? अम्यूजमेंट के लिए, इंटरटेनमेंट के लिए, रिक्रिएशन के लिए। फाइव फाइव का यूज़ कब करते हैं? डिसगस्ट, ठीक है। वेल का यूज़ कब करते हैं? टू शो सरप्राइज, डाउट या डिसएग्रीमेंट, एंगर, रिलीफ, इस तरीके के वर्ड को एक्सप्रेस करने के लिए। तो विथ के बाद आप इनमें से किसी भी वर्ड का यूज़ कर सकते हैं या इनमें से जो भी सेंस होगा आर एस का, उसका या उससे रिलेटेड उसका कोई भी सिनोनिम्स आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब आइए चलते हैं, सीधी बात करते हैं, हम लोग आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए क्वेश्चन, ये देखिए सबसे पहले आपको क्या दिखाई दिया? एल एस, मतलब सीधी बात की सैडनेस है, ठीक है। अभी देखिए our enemies are too strong, ये आर है, आर को किसमें कन्वर्ट कर देंगे? वॉज वर में, ठीक है। अब ये देखिए आर है, ये आर किसमें चेंज करेगा? तो आर फर्स्ट पर्सन किंग के अकॉर्डिंग तो हो जाएगा हिज, इसका क्या हो जाएगा? हिज, ठीक है, हिज एनिमीज। अब एनिमीज कैसा है? प्लूरल है, तो ये देखिए ये आर भी कैसा है? पास्ट में है, तो सबसे पहले ये आर का क्या हो जाएगा? वॉज वर हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपली जब हम आंसर ढूँढने जाएँगे, जब हम आंसर ढूँढने जाएँगे तो इसकी जगह हम क्या ढूंढेंगे? एनिमीज के साथ हम क्या ढूंढेंगे? वर को। तो एनिमीज वर, यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है? देयर। अब ये क्या है? ये सिंगुलर। तो आप याद कीजिए हमने आपको पहले के क्लासेस में इसके बारे में बताया है कि यहाँ जब वी हो या वी फैमिली हो और इधर कोई भी सिंगुलर हो, इधर कोई भी सिंगुलर लिखा हो, जैसे यहाँ ही फैमिली हो या सी फैमिली हो, तो उन सबको हम किसमें कन्वर्ट करते हैं? दे में कन्वर्ट करते हैं। दे फैमिली में, तो ये आर क्या है? पॉजिटिव एडजेक्टिव है, सेकंड कॉलम में है, ठीक है। तो आप ही को सबसे पहले दे में कन्वर्ट कर लीजिए और दे को कन्वर्ट कीजिए कॉलम नंबर टू में, तो दे का दूसरा क्या मिलेगा? पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होता है? देयर, ठीक है। तो यहाँ देखिए देयर लिखा हुआ है, तो ये पार्ट ठीक है, ये हो सकता है। नेक्स्ट आगे बढ़े, that their enemies were, that their enemies were too strong, ये भी हो सकता है। यहाँ देखिए देयर एनिमीज नहीं है, केवल एनिमीज वर है, तो ये कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए देयर एनिमीज है ही नहीं, तो ये भी कैंसिल हो गया। अर्थात इन्हीं दोनों में से कोई एक हमारा आंसर बनेगा, या तो ऑप्शन नंबर ए या तो ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए दोनों में क्या है, यहाँ देखिए यहाँ से ये दोनों पार्ट सेम है, ठीक है, that their enemies were too strong. अब यहाँ देखिए इसमें एक्सक्लेम लगा हुआ, एक्सक्लेम के साथ यहाँ पे देखिए सैडली वाला वर्ड लगा हुआ है, तो ये सैडली एडवर्ब है, ठीक है। यदि ये एडवर्ब नहीं होता तो विथ सैड या विथ सैडनेस का यूज करते हैं हम लोग, बात समझ में आ रही है। और इसमें सिंपली सैड, सैड का यूज किया गया, इसलिए ये कैंसिल हो गया, ये हमारा प्रेफरेबल आंसर हो गया। करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर बी। आप इस बात को विशेष रूप से ध्यान दीजिए, आराम से इसको समझिए। यहाँ पे फिर से देखिए वही बात एल एस आ गया, फिर हम क्या करेंगे, कुछ ना कुछ ढूंढेंगे। I am, तो आई का क्या हो जाएगा, रीता के अकॉर्डिंग सी हो जाएगा, और सी के साथ क्या यूज़ करेंगे, पास्ट में हम लोग यूज़ करेंगे वॉज का। देखिए she was undone, she was undone, she was undone, she was undone, यहाँ सारे पार्ट कैसे हो गए, सेम हो गए। अब फिर आइए जरा चेक कर लें, यहाँ दैट है, यहाँ दैट है, यहाँ भी दैट है, इसमें दैट नहीं, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। अब यहाँ ये एक्सक्लेम्ड सैडली ये हो सकता है, यहाँ देखिए टोल्ड मी, यहाँ है सेड, तो ये कैंसिल, ये कैंसिल, एक्सक्लेम वाला हमारा प्रेफरेबल आंसर हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, कुछ और क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ देखिए ये साउटेड है, चिल्ला कर बोला भाई। अब चिल्ला कर बोला तो अब जरा यहाँ पे आप ऑप्शन देखिए, इसमें हम लोग कैसे चेक करेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए तीनों में क्या है, आस्क। सबसे पहले ये आस्क प्रेजेंट में आ गया तो ये होगा नहीं। क्यों नहीं होगा भाई? क्योंकि साउटेड ये पास्ट में है, तो आस्क होगा नहीं, या तो आस्क्ड होगा या आस्क्ड होगा। यहाँ देखिए shouted, shouted to his men to stop, ये ज़्यादा बेहतर आंसर है इन दोनों के तुलना में। तो option number B cancel, C cancel, correct answer हो गया ऑप्शन नंबर ए। तो ये कुछ एक ऐसे क्वेश्चन है जो थोड़ा बहुत आपको परेशान करते हुए नजर आएंगे। यहाँ भी एल एस है तो एल एस छोड़ देते हैं। यहाँ देखिए wow you have done well, वाह तुमने बहुत अच्छा काम किया, मतलब क्या कर रहा है, उसका प्रशंसा कर रहा है। अब सबसे पहले देख लीजिए you, sorry सबसे पहले यहाँ देखिए क्या है यू और ये क्या है हैव. तो ये पास्ट में सबसे पहले ये किस में चेंज कर जाएगा, हैज हैव में, सॉरी हैड में चेंज करेगा। हैड डन वेल, सबसे पहले यही चेक कर लीजिए, हैड डन वेल। यहाँ देखिए हैड डन वेल है क्या, नहीं है। ये देखिए हैड डन वेल है, हाँ है। ये देखिए हैड डन वेल है क्या, नहीं, ये भी कैंसिल। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे, option number A and option number C. अब देखिए इसमें अप्लॉड का यूज किया गया, एडमायर का यूज किया गया, प्रशंसा वाला वर्ड यूज किया गया, तो ये हो गया हमारा आंसर, ये हो गया हमारा आंसर कैंसल। ठीक है, बात समझ में आई। चलिए यहाँ से आगे बढ़े, कुछ और देखें। यहाँ पे क्या मिल रहा है, ब्रेवो मिल रहा है। ब्रेवो मतलब क्या, फिर अप्लॉड, प्रशंसा वाला बात होगा। अब आप चेक कर लीजिए, यहाँ पे अप्लॉड, यहाँ पे देखिए कुछ नहीं है, यहाँ पे देखिए कॉन्ग्रेचुलेटेड, कॉन्ग्रेचुलेट का कोई मीनिंग नहीं है, सेड टू, ये सब कैंसिल हो गया, सीधा आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। यहाँ पे फिर वही बात है, रिमार्क्ड द मदर। अब ये देखिए badly, you have all done very badly, remark the mother, मतलब अब देखिए बैड सेंस में यूज हो रहा है। ठीक है, अब यू को हम लोग चेंज कर लेंगे, सॉरी you को हम लोग चेंज कर लेंगे, और यू को चेंज करने के बाद ये जो हैव है, हैज़ क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा। ठीक है, तो आप इस तरीके से इनको बना सकते हैं। बैडली है, आइए इसको हम लोग यहीं पे बनाते चले। यहाँ पे देखिए आस्क, कैंसल, if लगा हुआ है कैंसल, ये देखिए रिमार्क दैट, ये देखिए सेड दैट, ये कैंसल, रिमार्क्ड दैट, तो इन्हीं दोनों में से कोई हमारा आंसर होगा, या तो ऑप्शन नंबर बी या तो ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब यहाँ देखिए ये यू, यू क्या है, प्लूरल है। ठीक है, अब यहाँ देखिए दोनों ही क्वेश्चन में यूज कर लिया गया दे। अब दे के साथ देखिए क्या होना चाहिए था, हैड, यहाँ पे है हैव, यहाँ पे हैड, तो option number D correct answer हो गया, ये कैंसिल हो गया। ठीक है, वेरी सिंपल। नेक्स्ट यहाँ ये, ये सेंटेंस थोड़ा सा बड़ा सा भड़कीला सा दिखाई दे रहा है, तो आइए इसको हम लोग जरूर बनाएंगे, उसके बाद हम लोग चलेंगे एक्सक्लेमेटरी के दूसरे फॉर्मेट में। द स्पेक्टेटर अप्लॉडेड, देखिए यहाँ पे किसका यूज किया जा रहा है, applauded the young athlete saying that, that लगा हुआ है, डबल इन्वर्टेड कॉमा कहीं भी हमें दिखाई नहीं दे रहा है। इसका सीधा मतलब क्या है, तो सीधा मतलब है कि ये सेंटेंस कैसा है, इनडायरेक्ट है, तो हमें क्या बनाना होगा, डायरेक्ट बनाना होगा। ठीक है, तो हमें सबसे पहले क्या चाहिए भाई, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा में कोई अप्लॉड वाला वर्ड हमें चाहिए। तो सबसे पहले आप डबल इन्वर्टेड में चलिए और ढूंढिए क्या कहीं पे एप्लॉड वाला वर्ड है, प्रशंसा वाला, यहाँ पे देखिए ये होगा नहीं, ये you had ये भी नहीं, ये देखिए you have ये भी नहीं। एक ही ऑप्शन है जिसमें ब्रेवो लिखा हुआ है, ब्रेवो का यूज हम लोग करते हैं प्रशंसा करने के लिए। सीधा आंसर बन गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं कितना आसान है। अब देखिए यहाँ पे ओ, ओ लगा हुआ है तो इसके रिगार्डिंग हमने आपको बता दिया, ओ वाले से रिलेटेड आप सिंपली केवल ढूंढ लीजिए, आपके आंसर मिल जाएंगे। नेक्स्ट अब हम लोग चलते हैं अगले पैटर्न के एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में। देखिए अगला पैटर्न क्या है, अगला कॉन्सेप्ट क्या है, एक्सक्लेमेटरी का दूसरा टाइप क्या होता है, अब हम लोग थोड़ी सी इसकी भी चर्चा करें। देखिए एक्सक्लेमेटरी का दूसरा पैटर्न होता है, दूसरा टाइप ऐसा होता है जिसमें ये नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन आपको कहीं भी दिखाई नहीं पड़ेगा, एक्सक्लेमेटरी वर्ड आपको दिखाई नहीं देगा, ये नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन आपको दिखाई नहीं देगा। जैसे हम लोग hip hip hurray, bravo, oh, ouch, my god ऐसे वर्ड का यूज कर रहे थे अभी, अब ये सब आपको डबल इन्वर्टेड में दिखाई नहीं देने जा रहा है। अब आपको डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर क्या दिखाई देगा, तो ये देखिए व्हाट होगा या हाउ होगा या सच होगा, what, how या सच। अब इनके साथ भी विडंबना है, उसकी चर्चा भी हम आपके साथ करते हैं। सबसे ज़्यादा इनके साथ आप देखिएगा कि इनके साथ ए या एन का यूज़ किया हुआ दिखाई देगा। किसका? ए या एन का यूज़ किया हुआ आपको दिखाई पड़ेगा, ए या एन का यूज़ किया हुआ आपको दिखाई देगा, ठीक है। दूसरी बात, कई बार इनके साथ आप देखिएगा कि कई बार ये भी आपको दिखाई नहीं देंगे, केवल how, what और सच, इन तीनों में से कोई भी एक वर्ड आपको सेंटेंस में दिखाई पड़ेगा। और तीनों में से कोई भी एक सेंटेंस आपको जब भी कभी दिखाई देगा, आप उसको यदि पढ़ेंगे, पढ़ के समझने का प्रयास करेंगे, सेंटेंस के लास्ट में फुल स्टॉप लगा होगा, पढ़ के जब आप उसको समझने का प्रयास करेंगे तो आप नोटिस करेंगे, आप पाएंगे कि वो सेंटेंस आश्चर्य को व्यक्त कर रहा होगा, वो सेंटेंस सरप्राइज को एक्सप्रेस कर रहा होगा। जैसे what a beautiful girl she is, what a beautiful girl she is, कितनी सुंदर लड़की, ठीक है। How a huge tree this is, कितना, कितना बड़ा पेड़, बात समझ में आ रही है। सच अ क्लीन वाटर, कितना साफ पानी, बात समझ में आ रही है। तो हाउ हो, व्हाट हो या सच हो, इनके साथ जनरली ए एन का यूज़ आपको देखने को मिलेगा। कई बार आपको ए एन का यूज़ भी देखने को नहीं मिलेगा, विदाउट ए एन आपको काम चलाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब कहाँ मिलेंगे, तो ये सब मिलेंगे आर एस में। आर एस बोले तो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर।
और तब जब इसका हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो इसमें भी रिपोर्टिंग वर्ब से को आमतौर पे हम लोग एक्सक्लेम विथ का यूज करते हैं। एक्सक्लेम विथ के बाद, एक्सक्लेम विथ के बाद हम लोग सरप्राइज, एस्टोनिश या ऐसे भी किसी भी वर्ब ऑफ रिएक्शन का यूज करते हैं। जिस प्रकार का ये आर एस हमारा होता है उससे रिलेटेड किसी भी वर्ड का हम यूज़ कर सकते हैं। कई बार हम एक्सक्लेम विथ का यूज़ नहीं करेंगे, एक्सक्लेम विथ सरप्राइज का यूज़ नहीं करेंगे, हम सीधा यूज़ कर सकते हैं रिपोर्टिंग वर्ब से की जगह सरप्राइज, एस्टोनिश्ड, परप्लेक्स्ड वगैरह वगैरह। बात समझ में आई? चलिए तो अब इनको समझने के बाद, इनको सीखने के बाद अब हम लोग सीधा चलते हैं इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। जैसे यहाँ पे आइए देखिए, व्हाट अ ब्यूटीफुल वेस, कितना सुंदर वेस, गुलदस्ता, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमको क्या करना चाहिए, तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं कि ये जो what a, how a, such a होता है, या केवल व्हाट, सच या हाउ तीनों में से जो भी आपको दिखाई देता है, आमतौर पे हम लोग जब इसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो इसको हम लोग या इसकी जगह हम लोग लिखते हैं वेरी। क्या लिखते हैं? तो हम लोग इसकी जगह यूज़ करते हैं वेरी का। किसका यूज़ करते हैं? वेरी का यूज़ करते हैं। इस बात को आप ठीक से समझिएगा। हम स्पीड कम करके थोड़ा स्लो होके आपको यहाँ पे समझाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक तो भाई हम लोगों का सब्जेक्ट क्या है, इंग्लिश, और दूसरा कि जो थोड़ा सा भी डिफ़िकल्ट हो, थोड़ा सा भी कंफ्यूजन से भरा हुआ हो, जिसमें थोड़ा सा भी डाउट बचने की संभावना हो, रहने की संभावना हो, जीवित हो, उसको यदि हम लोग थोड़ा फास्ट करके सीखें, तेज़ में सीखें, स्पीड में सीखें, तो फिर वो क्लियर नहीं हो पाता, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे वीडियो थोड़ा सा स्लो चलेगा आपका, ठीक है। अब ऐसा हम लोग हमेशा नहीं करते, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हर बार इसको हम लोग वेरी में चेंज करेंगे, ऐसा कोई भी ज़रूरी नहीं है। बात समझ में आ रही है? आम तौर पे ऐसे शब्दों का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। कई बार बिना वेरी का यूज़ किए हुए भी सेंटेंस आपको दिया हुआ हो सकता है, ऑप्शन आपको दिया हुआ हो सकता है, बट हमने आपको पहले से बता रखा है कि वॉइस हो या narration हो, इन दोनों ही टॉपिक्स में जब भी कभी आप वॉइस चेंज करते हैं, narration चेंज करते हैं, तो आपको तीन बातों का विशेष रूप से ध्यान देना है। क्या? मीनिंग, मूड और टेंस चेंज नहीं होना चाहिए। रूल के अकॉर्डिंग जैसा होता है वैसा ही टेंस होना चाहिए। जो सेंटेंस का मीनिंग है वो मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। सेंटेंस का जो टोन है, जो मूड है, वो चेंज नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं कि सेंटेंस का टोन है अफर्मेटिव, आप बना दीजिए नेगेटिव, ऐसा आपको नहीं करना है। बस इन बातों का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होता है, ठीक है। चलिए तो आइए अब इसको हम लोग यहाँ पे बनाना शुरू करें और देखिए हम लोग इसका क्या कुछ हो सकता है। यहाँ पे पिंकी सेड, तो सबसे पहले आप आ जाइए, ऑप्शन चेक कर लीजिए रिपोर्टिंग वर्ब को, ये ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही कैंसिल हो गए। ये देखिए एक्सक्लेम दोनों में दैट लगा हुआ है, इसमें भी हम लोग रिपोर्ट, ये डबल इन्वर्टेड कोमा की जगह क्या लगाते हैं, दैट लगाते हैं, ठीक है। तो ऑप्टेटिव में दैट लगाते हैं, एक्सक्लेमेटरी में दैट लगाते हैं, नॉर्मल सब में दैट लगाते हैं। ऑर्डर प्रोहिबिशन रिक्वेस्ट में हम लोग दैट का यूज़ नहीं करते, ऑर्डर प्रोहिबिशन रिक्वेस्ट में हम लोग यूज़ करते हैं टू का, इंटरोगेटिव में हम लोग यूज़ करते हैं इफ या वेदर का, ठीक है। चलिए अब इसकी जगह क्या होगा भाई, तो चूंकि ये नॉन लिविंग है तो इट का यूज़ होना चाहिए। अब ये रिपोर्टिंग वर्ब कैसा है, पास्ट में है, तो ये पास्ट में है तो इट के साथ क्या यूज होगा, वॉज का यूज होगा, तो it is, ये पहले कैंसिल हो गया, ऑप्शन नंबर ए और बी कैंसिल हो गया। अब आ जाइए, it was a very beautiful vase, it was an indeed, it was an indeed a beautiful vase, ये बेतुका हो गया, ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। ये भी काफ़ी आसान होता है, बस थोड़ा सा आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत होती है, थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ता है, ठीक है। तो पेशेंस तो रखना ही पड़ेगा क्योंकि चीज़ें धीरे धीरे घटित होती है, धीरे धीरे रे मनवा धीरे धीरे, ठीक बा, बात समझ में आ रहा है। चलिए आगे सीखें हम लोग। How clever you are, तुम कितने चालाक हो भाई। कभी कभी आप अपने दोस्तों को बोल जाते हैं, यार मैं जहाँ तक सोच नहीं पाता उससे भी आगे तुम काम करके बैठ जाते हो, कितने चालाक हो तुम। तो ये भी सरप्राइज का सेंस एक्सप्रेस कर रहा है। देखिए सीखने की बात यह है कि इसमें हाउ लगा हुआ है, सेंटेंस के लास्ट में देखिए फुल स्टॉप लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे कई बार फुल स्टॉप की जगह आप देखिएगा नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन भी आपके एग्जाम में गिवन होता है। तो यहाँ पे यदि फुल स्टॉप की जगह नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा हुआ हो तो इसे घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये आपके पेशेंस को चेक करने के लिए गिवन होता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मार्क नहीं लगा है आर एस में, और यहाँ पे देखिए हाउ के साथ, हाउ के साथ ए एन का यूज किया हुआ नहीं है। बात समझ में आ रही है। अब इसका जो भी मीनिंग था, ये छोटा सा सेंटेंस है, मीनिंग इसका हम लोग आसानी से समझ चुके हैं। अब आइए इसका इनडायरेक्ट हम लोग बनाना शुरू करें। अब चलते हैं इनडायरेक्ट में। इनडायरेक्ट में आएंगे तो देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, he said, तो ये ऑप्शन नंबर सी सबसे पहले कैंसिल हो गया। ये देखिए he said, ये भी कैंसिल हो गया। अब ये एक्सक्लेम्ड, ये एक्सक्लेम्ड, आश्चर्य तो हो रहा है भाई, सरप्राइज तो हो रहा है। अब देखिए दैट दोनों में लगा हुआ है, यहाँ देखिए इज लगा हुआ है, जबकि ये क्या है पास्ट में, तो इज तो होगा नहीं, यहाँ वॉज, तो सीधा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। कितना आसान है बताइए। आइए कुछ और क्वेश्चन हम लोग इस पैटर्न का बनाने का प्रयास करें, इस टाइप के एक्सक्लेमेटरी का बनाने का प्रयास करें। देखिए यहाँ पे व्हाट के साथ ए एन का यूज़ कर लिया गया। अब जब इसका हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने चलेंगे तो ये देखिए सेड है, तो सबसे पहले सेड की जगह यहाँ देखिए हैड एक्सक्लेम्ड, ये पास्ट परफेक्ट में चेंज कर दिया, इसी का टेंस चेंज कर दिया, जबकि हमने आपको पहले क्लास में ही बताया था कि घर वाली और बाहर वाली या घर वाला बाहर वाला, ठीक है।
तो बाहर वाली को हम लोग चेंज कर सकते हैं, सॉरी बाहर वाली को हम लोग चेंज करते हैं, घर वाली को चेंज नहीं करते, ठीक है। तो हमने आपको बताया था कि रिपोर्टिंग वर्ब का जो टेंस होता है वो कभी डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज नहीं करेगा। रिपोर्टिंग वर्ब का ना तो टेंस चेंज करेगा डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में, या रिपोर्टिंग वर्ब का जो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होता है वो कभी चेंज हम लोग नहीं कर सकते। जैसे यहाँ पे सी लिखा हुआ है तो सी की जगह हम हर नहीं लिख सकते, दे नहीं लिख सकते, इट नहीं लिख सकते, कुछ भी और हम नहीं लिख सकते। यहाँ रानी लिखी हो या कोई दूसरा नाम लिखा हो, प्रॉपर नाउन हो या कॉमन नाउन हो, तो हम लोग उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए इसका टेंस ही चेंज कर दे, ये ऑप्शन कैंसिल हो गया। अब इन्हीं तीनों में से कोई एक होगा। यहाँ पे देखिए एक्सक्लेम के साथ वॉट लग गया तो ये भी कैंसिल हो गया। एक्सक्लेम के साथ क्या लगाते हैं, विथ लगाते हैं। ये देखिए सरप्राइज है, ये अप्रिसिएशन है। What an excellent piece of art, मतलब कितना सुंदर, कितना बढ़िया, अब उसका प्रशंसा हो रहा है। ये जो आर्ट है इसका प्रशंसा किया जा रहा है इस सेंटेंस में या आश्चर्य व्यक्त किया जा रहा है। और देखिए दूसरी बात, वॉज it, was it नहीं होगा, इसमें दैट का यूज भी नहीं किया गया, सरप्राइज नहीं है, उस वस्तु का या उस कला का, उस आर्ट का प्रशंसा किया जा रहा है, तो ये ग्रामेटिकली करेक्ट है, मीनिंगफुली भी करेक्ट है। हमारा करेक्ट आंसर क्या बन गया, तो करेक्ट आंसर बना option number C. Correct answer क्या बना, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आगे बढ़े, the child said what a beautiful sight, तो तो इसका बना सकते हैं it was a beautiful sight या it was a very beautiful sight, ऐसा करके बनेगा। चलिए इसको भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करें। यहाँ पे देखिए सेड का यूज़ किया, कैंसिल, यहाँ देखिए एक्सक्लेम, ये हो सकता है। सेड का यूज़ किया, कैंसिल, एक्सक्लेम, ये हो सकता है। ये देखिए रिपोर्टिंग वर्ब हमारा पास्ट में है तो ये इट के बाद हैज़ का यूज़ तो नहीं होगा, इसलिए ये भी कैंसिल हो गया। चार में तीन ऑप्शन ऑलरेडी कैंसिल हो गए, जो बचा हमारा आंसर हो गया, ठीक है। आप देख पा रहे हैं कितने आसान तरीके से हम लोग इन सारे क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हैं। चलिए एक और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे बनाने का प्रयास करें। ये आपके स्टेनोग्राफर में पूछा गया है, तो आइए इसको थोड़ा सा हम लोग बनाते चलिए। यहाँ देखिए ये रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड। यहाँ देखिए टोल्ड, यहाँ देखिए सेड, यहाँ देखिए एग्रीड, यहाँ देखिए एक्सक्लेम। तो सबसे पहले ये दोनों तो नहीं होगा। अब यहाँ पे देखिए what a sad incident it is, आज इधर दोनों ऑप्शन को चेक कर लें। It was a sad incident, it was a sad incident, ठीक है। दोनों में देखिए दैट लगा हुआ है, ठीक है। दोनों में क्या लगा हुआ है, दैट लगा हुआ है। The teacher said what a sad incident it is. अब देखिए टीचर को क्या हो रहा है, कुछ भी बुरा घटना घटेगा तो उनको क्या होगा, रिग्रेट होगा। जैसे हम यदि आपको पढ़ाते हैं और आप आके हमसे कहिए कि सर हम ना फेल कर गए, हमसे इंग्लिश का क्वेश्चन बना ही नहीं, तो हमें क्या होगा, रिग्रेट होगा। आपके मैथ वाले टीचर से आप आके कहिए, मैथ वाले टीचर भी क्या होंगे, फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, कैसा स्टूडेंट है यार, पढ़ता ही नहीं है। ठीक है, तो आपको टाइम तो देना ही पड़ेगा। लेकिन फिर भी कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं। हाँ, आप में से कई बच्चे ऐसा आके कहते हैं कि सर हमने मेहनत तो किया था बट क्या बताएं। और आप में से कुछ बच्चों का नहीं, बहुत सारे बच्चों का अक्सर ये डाउट होता है, किसी भी टीचर से पढ़ने वाले बच्चों का अक्सर एक डाउट होता है। क्या डाउट होता है भाई? क्या बताएं सर, मेहनत तो बहुत किए थे बट एग्जाम में जाके हम पूरा अटेम्प्ट नहीं कर सके, टाइम कम पड़ गया, स्पीड नहीं था, एक्यूरेसी नहीं थी। ठीक है, ये समस्या सबके साथ जाती है और ये समस्या अपने आप ठीक होता है। कैसे ठीक होता है? तो आफ्टर डूइंग वेरी हार्ड। आपको इसके लिए रिगोरस स्टडी करना होता है। बार बार चीज़ों को बनाइए, बार बार चीज़ों को बनाइए, बार बार रिपीट कीजिए, बार बार रिवीजन कीजिए, चीज़ें अपने आप आपके ब्रेन में जाके बिल्कुल फिक्स हो जाती है। अब उसके बाद आपका जो आई है क्वेश्चन को देखते के साथ पहचान जाता है, सॉल्यूशन को देखते के साथ पहचान जाता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो इन चीज़ों का आपको भी विशेष रूप से ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा भाई? तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ें। एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, how, uh, he said how I wish they would come. मतलब हम लोगों ने जरा ध्यान से इसको पढ़िए और यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिए। How I wish, हम लोगों ने कैसे इच्छा किया था, कैसे आशा किया था, दे वुड कम, कि वो लोग आएंगे। ठीक है, मतलब जरा ध्यान दीजिए इसमें क्या एक्साइटेडनेस दिखा रहा है। ये जो रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट है इसके एक्साइटेडनेस को, उत्सुकता को दिखा रहा है कि वो कैसे किसी के बारे में, इस दे के बारे में, जो भी ये सब्जेक्ट है इसके आने के बारे में उसने कैसे अनुमान लगाया था। ठीक है, अब आ जाइए जरा हम लोग यहाँ पे चेक करें, ऑप्शन को बनाना शुरू करें। ये देखिए एक्सक्लेम्ड, ये एक्सक्लेम्ड, ये एक्सक्लेम्ड, ये एक्सक्लेम्ड, यहाँ से हम लोग कुछ भी क्लियर नहीं कर सकते। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले क्या लगना चाहिए, दैट लगना चाहिए। इसमें दैट है क्या? नहीं, तो ये कैंसिल हो गया। इसमें भी दैट है, इसमें भी दैट है, इसमें भी दैट है, मतलब इन्हीं तीनों में से कोई एक हमारा आंसर बनेगा। अब आगे बढ़िए, <clears throat> देखिए एक्सक्लेम्ड होपफुली, मतलब आशापूर्वक उसने आश्चर्य करते हुए कहा। तो चूंकि आशा तो इसमें दिख रहा था इसलिए ये हो सकता है। He would wish them to come, they would come. अब ये देखिए ये सेंटेंस थोड़ा सा इसमें एडिशनल वर्ड यूज कर दिया इसलिए ये हो गया कैंसिल। अब इन्हीं दोनों में से कोई एक आंसर होगा, यहाँ पे विश का यूज कर लिया इसलिए ये भी कैंसिल। तो करेक्ट आंसर क्या बना? करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो अब इन्हीं के साथ, इन्हीं सारे क्वेश्चन के साथ अब यहाँ पे हम लोगों का narration का सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। सारे के सारे पॉइंट ऑफ व्यू हमने आपके साथ शेयर किए, हमने आपको सिखाने का, समझाने का, पढ़ाने का, बताने का प्रयास किया।
एकदम स्मूथ वे में हमने आपको समझाने का, सिखाने का प्रयास किया। लेकिन टीयर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी ही बातें हो सकती थी उन सबको हमने आपके एग्जाम में, आपके साथ यहाँ पे narration पार्ट वन से लेके पार्ट फाइव तक में सारी बातों को हमने क्लियर किया, ठीक है। लेकिन इनके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी बातें हैं narration में, वॉइस में, ठीक है, जो आपके टीयर वन में नहीं आती, जो सिर्फ और सिर्फ आपके टीयर टू में अपीयर होते हैं, देखने को मिलते हैं। तो इनकी चर्चा हम लोग करेंगे अपने टीयर टू में, ठीक है। टीयर टू का जो वीडियो हम लोग का आएगा उसमें, ठीक है। टीयर वन में हम लोग इसकी चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। तो टीयर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना हो सकता था, सबसे पहले हम सबों का टारगेट है, हमारा हो या आपका हो, हम सबों का एक ही टारगेट है कि टीयर वन के एग्जाम को टीयर वन के एग्जाम को पहले क्लियर किया जाए, उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे टीयर टू की तरफ, ठीक है। बात समझ में आई? तो चलिए इन्हीं के साथ हम लोग narration पार्ट फाइव के साथ साथ अपने narration को यहाँ पे ओवर करते हैं। अब narration के बाद आगे हम आपको लेकर चलेंगे क्लोज टेस्ट में। क्लोज टेस्ट में लेकर क्यों चलेंगे? क्योंकि क्लोज टेस्ट से आपके एग्जाम में पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उससे क्वेश्चन बनते भी हैं आप सबों के, ठीक है। तो क्लोज टेस्ट में चलेंगे, फिर आपको लेकर चलेंगे हम सेंटेंस रीअरेंजमेंट में, ठीक है। क्लियर है? ग्रामर में जो प्रेपोजिशन का सेक्शन आपका बचा है इसको हम लोग थोड़ा सा अब बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि प्रेपोजिशन के उन सारे सेक्शंस को हम लोग पढ़ेंगे जो आपको कंफ्यूज करते हैं, ठीक है, जितना आपके टीयर वन के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यूजफुल है। उसके बाद हम लोग बहुत डिटेल में जाने का प्रयास नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि अपना एग्ज़ाम सर पे है, काफ़ी करीब आ चुका है अपना एग्ज़ाम, तो टाइम को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है और टाइम को ध्यान में रखते हुए जितना ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हो सके वो हम आप सबों को सिखाने का, समझाने का प्रयास करेंगे, ताकि आपका हम सिलेक्शन करवाने में थोड़ी बहुत भी मदद ज़रूर कर सकें और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतनी हमारी चाहत होगी। तो इन्हीं के साथ अब हम लोग मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।